कि आपको क्या लगता है इस तरह से लगातार भरतियों को लेकर रिक्त पड़े स्थानों को लेकर भरती पर रशन कर रहे हैं इस पर आपका क्या कहना है उत्तर प्रदेश सरकार जिसने पिछले समय 14 लाग प्रतिवर्श रोजगार की बात की थी अपने चुनावी गोश्रा पत्र में जी तर लाग के सापेश आज तक चार लाग भरती कर पाई जैसा कि सरकार ने निरंतर मेडिया के माध्यम से विज्ञापनों के माध्यम से उत्तर प्देश की जन्ता को बताने का काम दिया लेकिन वो चार लाग भी भरती पूरी नहीं कर पाई आप देखें सिच्छक अभी आंदोलन रख थे बेसिक सिच्छा के लोग प्राइमरी स्कूल के टीचर अभी होमियोपायत के तमाम फर्मासिस्ट जो कल धरने पर थे उत्तर प्रदेश अदिनस चैन सेवा आयोग के लोग धरने पर थे सिपाई अभी अर्थी चाहिए वो 2015 की भरती हो जो 2018 की भरती हो जो 2018 भी की भरती हो निरंतर आंदोलन के माध्यम से सरकार के प्रत्लिदियों से मिलकर अपनी हग और अधिकार की मांगों कर रहे हैं सरकार को तो संबेदना दिखाने चाहिए सरकार को इनकी मांगों को पूरा करना चाहिए लेकिन आज किसान का बेटा गरीब का बेटा सड को बरांदोलन करने पर बात दिया है और सरकार संबे दनीन बनी हुई है कहां गया आपका वादा यूगी जी बताएंगे करना कि पिछली सरकारों ने जो गल्तिया की हैं उसका खाम्याजा हमें वुकतदा पड़ा लेकिन समय लग रहा है बस समय चाहिए हमें थोड़ा यह कौन सा समय चाहिए अब चुनाव आने वाला है 2015 की भरती है 2018 की भरती है 2018-2014-2019 की भरती है आप ने जितनी भैकेंसी निकाली कि उतनी भैकेंसी पूरा नहीं कर पाए कौन सा कारल है कि अपने हग अधिकार के लिए लड़ना पड़ रहा है शंगर्श करना पड़ रहा है ठीक है अकाशी क्या करना आपका है तरह से भूखे तरफ तरह में पड़ने कहीं अब चुनाव नजदीक आ रहे हैं इसलिए अजय कुमार ललु जी ने जो बात कही है उनको उनकी प्रासंगिक्ता उत्तर प्रदेश की जनता के बीच में कितनी है यह उत्तर प्रदेश की जनता ने इनको बता दिया आज यह इनकी पार्टी उत्तर प्रदेश में पाचवे नंबर की पार्टी है आप सोचिए कि जो सबस कांग्रेस पार्टी के जो अध्यक्जी है, मैं उनसे यही बात कहूंगा, कि जो कमियां पुरवर्ती सरकारों में थी, उस कमियों को दूर करने का प्रयाज भार्ती जनता पार्टी की सरकार ने किया है, और हम उसको पूरा कर भी रहा हैं, आप भी अपनी बात में कहा रहा हैं कि 2013 की भरती, 2015 की भरती तो 2013 में किसकी सरकार थी, तो इन सब चीजों को देखने के बाद रिक्तर तुर्देश की जनता ये बहतर तरीके ज़से समझती है, अज़ार तिक्षक भरती का मामला लामबित पड़ा हुआ है, तो क्या 69 जार तिक्षक भरती में लोगों की नुक्तिया नहीं हुए, लोग नुक्री नहीं कर रहा है, कुछ अगर कहीं कमिया रहा गई है, मैंने पहले भी कहा कि अगर कहीं कोई फॉल्ट हुआ है, तो उसको दूर करने का प्रयाँ बार्ती जनता पार्टी की सरकार पूरी मांदारी के सब कर रही है. तो सीदे-सीदे कह रहे है कि आपकी पार्टी उतरप्रदेश में पार्च्वे नंबर की पार्टी, अभी पिछले समय, जितनी भर्तिया निकली हैं, उन भर्तियों की स्थिति और आलम को देखिए, कहीं न कहीं कोट के सरण में हैं, कौन सी इस्थिती है कि अगर आप बेसिक सिच्छा की भरती निकालते हैं दरोगा की भरती निकालते हैं यूपीएसी की भरती निकालते हैं उसमें ब्रस्टाचार खुल कर सामने आता है यह जो नौजवान है मैंने 2013 नहीं का 2015 का 2018 का 2010 06 second me सवाल किये तермien सरकार से क्या सक्रहण को संयान नहीं ने चाहिए अगर सड़कों पर हम लोगां लन करके रोजबेरुजगारों के सवाल को उठा रहे हैं तो क्या सरकार को संयान और यह अभूरती जो अपने हक अधिकार की बात कर रहे हैं कैस सरकार को संग्यान नहीं लेना चाहिए सरकार तो हेडिंग मैनेजमेंट में लगी है तो आपको क्या लगता है संग्यान नहीं ले रही है अपने दे उत्तर परदेश में लोगों को अक्सिजन के प्रवाव में तरपा तरपा के मरने पर भीवस किया और आज फिर इन उजवानों को बेरोजगारी का दंस इस पर आपने मजबूर कर दिया है कि आज नोजवानों को सड़को पर उतरना पड़ रहा है रही बास राजनितिक प्रोचिदंदा की वो जनता प्रदेगी इस वार क्या कहना है अपड़ जिनको आप पांचल नंबर गड़ पार्टी जिनको आप से आदा शाय तक पता है कि क्या समस्याएं चल रही है और किस वज़े से ने उपते नहीं हो पा रही है नहीं नहीं देखे ये ये सिर्फ ब्रहम की इस्थिति पायदा करना चाहते हैं लोगों प्रियंका गांदी वाड़ा जी उनको कोई समस्या हो सारी समस्या उत्तर प्रदेश में दिखती है महराष्ट में सबसे आदा केसे जाते हैं महराष्ट में सबसे आदा मोहते होती है उसके लिए इनका ट्विट नहीं आता है लेकिन उत्तर प्रदेश में कोई चोटी से चो पुजनी मुख्यमंत्री जी ने अभी पंदरा दिन पहले ही आदे जारी किया है कि जीन भी भी भागों में कहीं कि जीन भी भागों में जो पद रिक्त हैं उन रिक्तियों को हम भरेंगे और उसके लिए सरकार पूरी प्रक्रिया कर रही है और जल्दी से जल्दी सारे भी भागों में जहां पर भी पद खानी है उसको हम भरेंगे मेरा केस पिछला वरगाइयोग में एक साल चल रहा है और मुझको योगी सरकार में नहीं मिल पा रहा है अधिकारियों के साथ उत्तर प्रदेश की जो भी समस्या है जिन भी लोगों को अगर किसी अधिकारी ने कहीं कोई गलती की है कहीं कोई उन्होंने अपराद किया है तो उनको दंडित करने काम करेंगे आप मुझे ये बताइए आप ये सुनिश्ट करेंगे कि जो गोटाला हुआ है राश्य पिछणा वर्क की तरफ से उस पर कारवाई की जाएगी अगर काम किया जाएगा ताकि रोजगार मिल सके लोगों को रोजगार की जरुवात है इस सब्सक्राइब मैंने मैंने पहले ही कहा और आपकी डिबेट में मैंने ये बाते तीन चार बार ये बात बोल चुका हूं कि पुझ्यनी मुख्यमंत्री जी ने ये आदेश जारी किया है सारे भी भागों को कि जहां पे भी कहीं कोई पद रिखता है उन पदों को भरा जाए अब इस से पार को उनकी और नजर फेराने की जरुवात है बहुत बहुत शुक्रिया अजे आकाश जी और अभे आप दोनों का हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए तो मैं आशा करूंगी कि जिस तरह से अभियरती प्रदशन कर रहे हैं और उनकी जो मांगे है वो जायज ह है तो उनको तुरंद हल किया जाया और 358 पदों पर सिपाही भर्ती को लेकर आज अभियरती उन्हें प्रदशन किया 69 1000 सिक्षक भरती को लेकर लगातार प्रदशन जा रही है नेैं उक्ति को लेकर कही रास्ता सांसास उत्तक ये मांग की साथ तरें गलतार और आररक्स discovery है झाल झाल